श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। इन दिनों चल रहे हैं नवतपा और उसमें है दिव्य पावन शनिवार, जो कि भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने के लिए है। आपको जीवन में जब बहुत अधिक दुर्घटनाओं का सामना करना पड़े और जीवन में बहुत अधिक आपके जो है किसी न किसी स्वरूप में शनि राहु संबंधी परेशानी हो रही हो, तो आपको इन सरल से उपायों को कर लेना चाहिए। इन उपायों को कब, कैसे, किस स्वरूप में करें, ध्यान से सुने और अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। यह उपाय नहीं, एक तरफ से चमत्कार है। यह महादेव को सुख प्रदान करने वाले हैं और महादेव के आसपास ही इन दिनों नवग्रह जो है विचरण करते हैं, उसमें से सूर्य नारायण भगवान, शनिदेव सभी आते हैं। तो आप सभी को इन दिव्य उपायों को करने का प्रयत्न करना है। जीवन बदलेगा इस बात की गारंटी है। कब कैसे उपाय करें, किस स्वरूप में उपाय करें, ध्यान से सुनिए। इन दिनों जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, गर्मियाँ चरम सीमा पर है। आप अपने लिए भी चाहते हैं कि कुछ ठंडी चीज़ों का प्रबंध हो और आप देवी देवताओं को भी उसी के अनुसार सेवा दीजिएगा, जिससे कि इसका प्रतिफल आपको बहुत सुंदर स्वरूप में मिले। तो उपाय करने के लिए आपको लेना होगा थोड़ा सा चंदन और काले तिल। गुरु जी कहते हैं जो चंदन होता है शास्त्रों में भी वर्णित होता है, चंदन स्वयं मस्तक पर धारण करने से क्रोध कम होता है, मन विचलित नहीं होता। तो चंदन आप ले लीजिएगा। चंदन आप पीला ले सकते हैं, लाल चंदन ले सकते हैं, इच्छा शक्ति सामर्थ्य आपकी है। आपको डाल देना है इसे जल के लोटे में। साथ के साथ आपको लेना है एक पीपल का पत्ता। पीपल का पत्ता सौ ब्राह्मणों की साक्षी कराता है। गुरुजी स्पष्ट शब्दों में कहते हैं पीपल का पत्ता अपने आप में चमत्कार करता है और कई उपाय हैं जो गुरुजी के पीपल के पत्ते से संबंधित किए जाते हैं। तो वही पीपल का पत्ता आपको लेना है और आपको थोड़ा सा लेने हैं काले तिल। पीपल का पत्ता, काले तिल और विशेष तौर पर चंदन, यह सभी चीज़ें आपको लेनी है। और उपाय करने के लिए आपको पिपलेश्वर महादेव का नाम लेना है। किसका नाम लेना है? पिपलेश्वर महादेव का नाम लेना है। मेरे साथ आप सभी भी बोलिए पिपलेश्वर महादेव की जय। तो आप सभी को पिपलेश्वर महादेव का नाम लेकर काले तिल, पीला चंदन और आवश्यक रूप से थोड़ा सा जो है एक पीपल का पत्ता। पीपल का पत्ता आप झड़ा हुआ ले सकते हैं, नया पुराना तोड़ भी सकते हैं, कोई दोष की बात नहीं है। तो आपको ले लेना है और इसे डाल देना है जल के लोटे में। जल का लोटा कोशिश करें ठंडा लीजिएगा, चाहे तो मिट्टी का पात्र लें, इच्छा आपकी है, नहीं तो जैसा है जिस स्वरूप में है, परंतु कोशिश करें महादेव को भी आप इन दिनों जैसा स्वयं, जैसे आपको बार बार इन दिनों पानी की प्यास बढ़ती है ना, ठीक मेरे महादेव पर भी जो है आप उन्हें जीवित पिता स्वरूप मानेंगे तो वह जीवित ही आपको दर्श देंगे। तो आप सभी को उन्हीं का स्मरण करते हुए जल के लोटे में सभी चीज़ें डाल देनी है। डालने के पश्चात आप सभी को क्या करना है, पिपलेश्वर महादेव का नाम लेकर या तो इन्हें लेकर चले जाना है महादेव के मंदिर में, नहीं तो घर पर भी आपके जो शिवलिंग विराजमान है उस पर भी उपाय आप कर सकते हैं।
आप सभी को क्या करना है, पूर्व या उत्तर दिशा की ओर बैठ जाना है। घर के सभी सदस्यों का इस जल के लोटे में हाथ स्पर्श करा लेना है और इस जल के लोटे को पूरे घर में आपको घुमा लेना है। घुमा लिया, ठीक है जी। पिपलेश्वर महादेव का नाम लेना है। मन में ऐसी भावना करनी है कि मेरे घर में कोई जो है ऊपरी बाधा है, जो मेरे परिवार में शुभ मांगलिक कार्य नहीं होते, पुत्र प्राप्ति में अड़चन आ रही है और जीवन में हमेशा ही खुशियाँ कहीं ना कहीं किसी ना किसी स्वरूप में रुकी हुई हैं, उन सभी चीज़ों का भान करते हुए आप सभी को जो है विशेष तौर पर सभी सदस्यों का स्पर्श कराकर घर में घुमाकर इस जल के लोटे को, जिसमें चंदन, काला तिल, पीपल का पत्ता आपने डाल रखा है, सबसे पहले महादेव के शिवलिंग को आपको जो है प्रणाम करना है, गोलबत्ती का घी का दीपक लगाना है, पिपलेश्वर महादेव का स्मरण करना है और अपने घर के जो दुख, तकलीफ, कष्ट, संकट, पीड़ा और मनोकामना है वह कहते हुए आपको साधारण सरल तरीके से सभी चीज़ें शिवलिंग पर समर्पित कर देनी है। कोई भी चीज़ इसमें से घर नहीं लानी है, इस बात का ध्यान रखना है। सभी चीज़ें आपको अपने घर, जैसे विषधर है मेरे महादेव, अर्थात विष का प्याला धारण करते हैं, तो आपके परिवार के भी जो संकट, कष्ट, पीड़ा, बीमारियां, दुख, दरिद्रता चल रही है, वह ग्रहण कर लेंगे, अपने आवरण में रख लेंगे, वह तो विष का नाश कर देते हैं। तो ऐसे में आप सभी को इस जल के लोटे को घर में घुमाकर स्पर्श कराकर शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। चंदन मेरे महादेव को बहुत अधिक सुख देता है और काले तिल पितरों से संबंध रखते हैं, राहु शनि से संबंध रखते हैं और पीपल का पत्ता तो एक तरह से एक चमत्कार है ही। तो आप सभी को इस सरल से उपाय को, इस दिव्य शनिवार जो कि विशेष तौर पर इस महीने का आपको कोशिश करनी है, इस पवित्र दिन में आप सभी कर पाएँ, खुशियाँ परिवार में आएंगी, इस बात की गारंटी है। तो करके देखिएगा, पीपलेश्वर महादेव का यह उपाय आपके जीवन में निश्चित ही चमत्कार करेगा। तो प्रथम उपाय हमने बात कर ली, बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। यह उपाय भी बहुत सरल है और बहुत विशेष है। यह उपाय आपके परिवार में निश्चित ही हर कार्य में बरकत करेगा। लौंग और काली मिर्च से करना है। लौंग आप जानते होंगे जीवन में हर कार्य में नकारात्मकता का नाश करता है और सकारात्मकता बढ़ता है, और काली मिर्च जो है आवश्यक रूप से कार्य में बल प्रदान करती है। गुरुजी कहते हैं जब परिवार में परेशानियां बढ़ रही हों तो अपने हाथ की हथेली में थोड़ा सा लौंग और काली मिर्च आपको ले लेनी है और थोड़ा सा काले तिल ले लेने हैं। अब इसे ले जाकर आपको पहले तो इसे पूरे घर में घुमा लेना है, उसके बाद आप सभी को जो है विशेष तौर पर प्रत्येक व्यक्ति का घर पर जो विराजमान व्यक्ति है उनका स्पर्श कराकर आपको इसे शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। शनिवार के दिन काली मिर्च और लौंग और काले तिल के उपाय जल्दी फलित होते हैं, तो यह तीनों चीज़ें घर में घुमाने के बाद, घर के सदस्यों का स्पर्श कराने के बाद शिवलिंग पर आपको समर्पित कर देना है। गुरुजी कहते हैं शिवलिंग पर समर्पित ना करने देना तो घर के दरवाजे पर ही, अर्थात शिवलिंग की जो शिव मंदिर का दरवाज़ा है ना, शिवालय का दरवाज़ा, वहाँ पर भी आप सभी अपनी मनोकामना कहकर समर्पित कर देते हैं। तो परिवार में जो अकाल मृत्यु का भय है, रोग दुर्घटना है, जीवन में दुख दरिद्रता चल रही है, उनका निदान होकर परिवार में बरकत होती है। तो करके देखिएगा, दूसरा उपाय भी आपको लाभ देगा। बढ़ते हैं तीसरे सरल से उपाय की तरफ।
तीसरा उपाय भी बहुत अच्छा है और अपने आप में बहुत अधिक खास माना जाता है। तीसरा उपाय कैसे करना है, ध्यान से सुने। तीसरा उपाय आपको लेना है एक काजल की डिब्बी। काजल की डिब्बी आपको काशी विश्वनाथ भगवान का नाम लेते हुए उपाय के स्वरूप में करना है। काशी विश्वनाथ भगवान का नाम लें और आपको जो है विशेष तौर पर यह काजल की डिब्बी अपने हाथ की हथेली में रखना है। जो व्यक्ति बीमार है, शारीरिक रोग दोष से घिरा हुआ है, तो आप सभी को विशेष तौर पर इस काजल की डिब्बी को काशी विश्वनाथ भगवान का नाम लेकर उस व्यक्ति के ऊपर से उतारा कर लेना है। उतारा आप अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार उस व्यक्ति के ऊपर से इक्कीस बार कर कर किसी भी पीपल पेड़ के नीचे या किसी भी ऐसे स्थान जहाँ पर आपको लगता है सोना सा है, वहाँ पर हल्का सा गड्ढा खोद कर दाब कर आ जाइएगा। शास्त्र प्रमाण कहता है ऐसा करने से उस व्यक्ति को नज़र दोष, हाय टोक, बुरी बला इत्यादि से मुक्ति मिलती है और वह व्यक्ति सदा सर्वदा सुख पाता है। तो कोशिश करें आप सभी आवश्यक रूप से काशी विश्वनाथ भगवान का नाम लेकर इस शनिवार को काजल की डिबिया का उपाय कर लीजिएगा। लाभ आपको किसी न किसी स्वरूप में महादेव देंगे, इस बात की गारंटी है। यह दिन चमत्कारी है और खुशियां भरने के लिए तत्पर हैं। इन दिनों महादेव को ठंडे पानी की सेवा, चंदन की सेवा और शनिवार का दिन है, पीपल वृक्ष की जड़ में और शमी वृक्ष की जड़ में आपको घी का या तिल्ली के तेल का, जिसमें काले तिल आपको डालनी है, थोड़ा सा अंधेरा हो तब प्रज्वलित करना चाहिए। गुरुजी कहते हैं जीवन में पैसा गलत जगह खर्च नहीं होगा। जो भी शनिवार के दिन पीपल पेड़ और शमी पेड़ के नीचे दीपदान कर देगा, तो करके देखिएगा, अनंत गुना फल इससे आपको मिलने वाला है, ऐसा शास्त्र विधान कहता है। यह दिन चमत्कारी है, खुशियां भरने के लिए हैं, रोग दोष संकट पीड़ा का निदान करने के लिए हैं। तो इन दिनों का खूब लाभ उठाएं और जीवन को समृद्ध करें। इन दिनों किया गया दीपदान, जल का दान, खासतौर पर शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आसपास कोई भी प्यासा व्यक्ति आपको दिखता है जिसे पानी की आवश्यकता है, खूब दान कीजिएगा। कभी शनि राहु संबंधी परेशानी नहीं होगी। पीपल और अन्य वृक्षों को भी इन दिनों जल से सींचना एक जो है बीमार व्यक्ति को उसकी सेवा के समान जाना जाता है, क्योंकि गर्मी अपनी चरम सीमा पर है, हर एक त्रासदी से सभी जूझ रहे हैं, हर तरफ पानी की जो है ज़रूरत है। ऐसी स्थिति में यह उपाय अपने आप में विशेष है, कीजिएगा, लाभ मिलेगा।